वर्षों पहले घने जंगलों में एक बलिष्ठ शेर रहा करता था। वो रोज शिकार करके अपना पेट भरता था। एक दिन वह एक भैंसे का शिकार और भक्षण कर अपनी गुफा को लौट रहा था कि तभी रास्ते में उसे एक मरियल सा सियार मिला। सियार ने उसे लेटकर दंडवत प्रणाम किया। शेर बड़ा हैरान हुआ। जब शेर ने उससे ऐसा करने का कारण पूछा तो उसने कहा, आप राजा हैं और बहुत ही बलशाली हैं। मैं आपका सेवक बनना चाहता हूं। कृपया मुझे आप अपनी शरण में ले लें। मैं आपकी सेवा करूंगा और आपके द्वारा छोड़े गए शिकार से अपना गुजर बसर कर लूंगा। एक दिन उसने सिंह से कहा, दोस्त, मैं भी अब तुम्हारी तरह शक्तिशाली हो गया हूं और आज मैं एक हाथी का शिकार करूंगा और उसका भक्षण करूंगा और उसके बचे खुचे मांस को तुम्हारे लिए छोड़ दूंगा। शेर उस सियार को अपना दोस्त समझता था, इसलिए उसने उसकी बातों का बुरा नहीं माना, लेकिन सियार को समझाया जरूर कि वो ऐसी गलती न करे। उसे हाथी के शिकार से रोका, पर वो सियार बहुत ही घमंडी बन चुका था। वो अपने ही भ्रम में जी रहा था। वह घमंडी सियार सिंह के परामर्श को अस्वीकार करता हुआ पहाड़ की चोटी पर जा खड़ा हुआ। वहां से उसने नजरें दौड़ाई तो पहाड़ के नीचे हाथियों के एक समूह को देखा। उनको देखते ही वो तीन बार आवाजें लगाकर एक बड़े हाथी के ऊपर कूद पड़ा, किंतु हाथी के सिर के ऊपर न गिर, वह उसके पैरों पर जा गिरा और हाथी अपनी मस्तानी चाल से अपना अगला पैर उसके सिर के ऊपर रख आगे बढ़ गया। क्षण भर में सियार का सिर चकनाचूर हो गया। सियार उसी वक्त मर गया। पहाड़ के ऊपर से शेर सब कुछ देख रहा था। सियार की सारी हरकतें देखकर उसने मन ही मन सोचा कि यदि सियार अपनी वास्तविक स्थिति को नहीं भूलता तो आज उसकी ऐसे दुर्गति नहीं होती।